तो अभी मैं बना रही हूँ भगवान जी की माला और सुबह सुबह के अभी बज रहे हैं लगभग साढ़े सात, पौने आठ लगभग टाइम हो रहा है। और मेरे मम्मी के ना आँगन में बहुत सारे, बहुत बड़ा एक पेड़ है गुड़हल के फूल का। तो रोज़ ही मतलब आप फूल लेकर के आराम से चढ़ा सकते हैं। तो मम्मी तो इतना कर नहीं पाती। मैंने कहा चलो आज बहुत सारे फूल हैं तो लाओ माला बना के माता रानी को चढ़ा देते। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना।
गाइस गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। Kavya and Mumma vlog में आप सभी का स्वागत है आपका अपने चैनल में। और आप इसी तरह सपोर्ट बनाए रखिए, हमारे चैनल को आगे बढ़ाते रहिए। तो अभी मैं नहा कर आ चुकी हूँ और मम्मी अभी नहा रही हैं, बाकी सब नहाने के पहले के जो भी काम होते हैं वो सारे हो गए। पता है मैं तो सोती रहती हूँ और मम्मी कर लेती है। <laughs> यहाँ आके ना बहुत ज़्यादा लीचड़ हो गए, लापरवाह हो गए। वो सिवाय मेरा उठ गया, देखिए बॉल दिखा रहा। शिवाय गुड मॉर्निंग बोल दो। बोल दो भैया गुड मॉर्निंग बोल दो भैया। बोल दो बोल दो। अच्छा बच्चा गुड बॉय है मेरा सिवाय। नहीं बोलेगा, बॉल दिखा रहा है। बॉल अभी अभी नानी ने बॉल गंदी हो गई थी ना, नानी ने अभी बॉल इसको धुल कर दी है तो बहुत ज़्यादा खुश है और सो के उठाया अभी अभी। और मेरी आरोही नहा कर आ चुकी है और आरोही के पापा भी बैठे हैं नहा। दामाद जी है ना, दामाद जी आराम से बैठे थे <laughs> ससुराल में, कोई काम नहीं रहता है, मेहमान नवाजी करो है तो ऐसे ही है। तो अभी मेरी चाय बन रही है, मैंने चाय चढ़ा दी और आज पनीर वनीर बने। कल क्योंकि व्रत था तो मम्मी चिल्ला रही थी, बताओ इतने दिन बाद आओ तुम लोग और व्रत होता है, कुछ बना भी नहीं पाओ, खा भी नहीं पाओ, तो आज पनीर वनीर बनेगा, सब चीज़ें बनेगी। और उसके बाद भाई मेरा बोल के गया, देखो कहीं घूमने जा पाते कि नहीं, क्योंकि ना यहाँ इतनी ज़्यादा बारिश हो रही, मैं कोई भी प्रॉमिस आप लोगों से कर नहीं सकती, सारे प्रॉमिस फेल हो जा रहे हैं। <laughs> वो ज़्यादा बा, तेज़ बारिश होगी तो फिर थोड़ा क्या है ना, बच्चों को ले जाओ बाहर और भीग भीग जाओ। Kavya को मेरी वैसे भी फीवर आ गया है और जुकाम बहुत तेज़ हो गया तो बेचारी पड़ी ही है, तो इसलिए मैं थोड़ा रिस्क ले नहीं रही क्योंकि बच्चे बीमार हो जाएं तो सफ़र अफ़र में जाना आना थोड़ा सा रिस्की हो जाता है, तो इसी वजह से मैं देखती हूँ क्या कर पाते हम लोग, जा पाते कि नहीं बारिश, क्योंकि मौसम यहाँ का बहुत ज़्यादा एकदम दिन भर बारिश हो रही है, समझो आप कहाँ जा सकते, कहीं भी नहीं जा सकते जब पूरे दिन बारिश हो रही, थोड़ी बहुत रुके तो पॉसिबल है कुछ। तो चलिए आगे का काम चालू करते हैं, चाय पीते हैं। आप बने रहिए हमारे वीडियो में, इसी तरह आप हमारे साथ देखते रहिए आगे क्या-क्या होता है, ठीक है।
तो चलिए उसके बाद बनाते हैं पनीर की सब्ज़ी और उसके लिए मैंने लिया है ऑयल, जीरा और काली मिर्च और लौंग और इलायची, और बड़ी इलायची थी नहीं तो मैंने छोटी ले ली, और एक लाल मिर्च, दो हरी मिर्च और प्याज। इन चीज़ों को अच्छे से खड़े मसालों को और इन चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद इसमें डाल देंगे टमाटर और टमाटर को भी अच्छे से भून लेंगे। सब चीज़ों को अच्छे से भूनने के बाद इसमें धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक और मेरे यहाँ ना वहाँ पर लाल मिर्च पाउडर खाया ही नहीं जाता है, हरी मिर्च ही खाते हैं। और उसके बाद इसमें मैंने थोड़ी सी डाल दी है कस, कश्मीरी लाल मिर्च और इधर मैंने रख दिया है मटर को बॉयल होने के लिए तो मटर बॉयल हो रही है, तब तक पनीर वगैरह मैंने कट कर लिया है। और वो जो मसाले मतलब प्याज मैंने भूना था और उसको अच्छे से मैंने मिक्सर में फिर पीस लिया है। पीसने के बाद फिर से इस तरह मसाले को अच्छे से पकाएँगे ऑयल ऊपर आने तक, फिर उसके बाद उसमें डाल देंगे मटर, पनीर और ये देखिए सब्ज़ी कितनी अच्छी लग रही कलर कितना सुंदर आया है। और अगर थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च आप डाल दो ना तो सब्ज़ी का कलर और भी अच्छा हो जाता है। उसके बाद मैंने इसमें मटर पनीर मसाला था मम्मी के घर में तो मैंने वो डाल दिया है। तो उसके बाद डाल देंगे पानी और ये धीरे धीरे पकेगी आराम से, तब तक और चीज़ों की तैयारी कर लेते हैं। उसके बाद बनाना था बूंदी का रायता तो मैंने दही को फेंट लिया है, उसमें डाल दी है बूंदी और अच्छे से इसको मिला देंगे और तब तक मतलब जब तक खाने का टाइम होगा तब तक ये आराम से फूल जाएगी। उसी में थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल दिया है और जीरा पाउडर और ये दो तीन चीज़ें जो भी है सब डाल दिया है। उसके बाद खाना लग रहा है, चावल, सैलेड और पनीर की सब्ज़ी, रायता और ये देखिए रोटियाँ भी बन गई हैं। मम्मी तो बोल रही थी पूड़ी बना लो, लेकिन क्या है ना, चिकना विकना उतना खाने का मन नहीं करता है कि सादा खाना ही थोड़ा अच्छा लगता है। उसके बाद हम लोग जा रहे हैं घूमने और अभी भी ज़्यादा टाइम नहीं हो रहा है, साढ़े ग्यारह का ही टाइम हो रहा है। भाई मेरा बोल रहा था जल्दी जल्दी कर लो तो जल्दी चले, क्योंकि क्या है बारिश वारिश ना, ये देख रहे हैं आप, ये वहाँ पर पुल बन, पुल मतलब नहीं, लेकिन हाँ मेट्रो का स्टेशन है ये देखिए ऊपर ऊपर पूरा ये मेट्रो गई है कानपुर में। मेट्रो का काम ना बहुत तेज़ी से चल रहा है और नवंबर से मेट्रो स्टार्ट भी हो जाएगी। और ये देखिए हम लोग पहुँच चुके हैं बिठूर। बिठूर में है साई मंदिर। तो साई मंदिर ए, उसके दूसरे दिन पता है गुरुवार था, लेकिन हम लोग बुधवार के दिन ही गए थे क्योंकि टाइम तो था नहीं हमारे पास ज़्यादा उसी हिसाब से। और गुरुवार को अगर आप जाओ ना तो यहाँ बहुत भीड़ होती, बहुत अच्छा लगता है। बहुत सारी बाहर दुकानें वगैरह भी हैं प्रसाद की। और ये आप देख रहे हैं दूसरे दिन है गुरुवार, तो उसकी हो रही तैयारी, क्योंकि गुरुवार के दिन ना यहाँ मंदिर पूरा अच्छे से सजाया जाता है, बहुत बंच वगैरह फूलों के सब लगाए जाते हैं। तो वही हम लोग देख रहे थे कि फूल वगैरह की मतलब आज से ही एक दिन पहले से तैयारी चल रही थी। ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। और इसमें पता है कुछ ओरिजिनल फूल हैं, कुछ वैसे हैं प्लास्टिक के, तो बहुत सुंदर लग रहा था मंदिर। और ये अगर ये जब सज जाएगा तो उसके बाद तो और ज़्यादा ही अच्छा लगेगा। बच्चे मेरे वहीं बैठ के देख रहे थे कि कैसे बन रहा है। तो हम लोगों ने पूरा मंदिर घूमा, दर्शन किए। ये देखिए आप भी दर्शन कर लीजिए। इसी तरह साईं बाबा सब पर अपनी कृपा बनाए रखें, सबको स्वस्थ रखें, दुरुस्त रखें, इसी तरह सुख समृद्धि सबके घर में बनी रहे। तो ये देखिए हम लोगों ने दर्शन कर लिया और Kavya प्रसाद चढ़ाने आ रही है।
उसको बड़ा शौक लग रहा था कि मम्मी मैं प्रसाद चढ़ाऊँगी, मैं प्रसाद चढ़ाऊँगी। और ये आप देख रहे हैं, ये मेरी मम्मी है। तो थोड़ा सा इनकी तबीयत ठीक नहीं रहती है, लेकिन अब यह है कि थोड़ा बहुत तो फिर लगा ही रहता है, लेकिन फिर भी फिट हैं, काफ़ी बहुत सारा काम कर लेती हैं, आप ये समझ लीजिए। बहुत अकेली अभी इतना ज़्यादा हम लोग तो हैं नहीं तो खुद ही करती हैं सारा। उसके बाद ये देखिए हो रहा है एक पिक्चर, सब लोग फ़ोटो खिंचवा रहे हैं और फ़ोटो नहीं खींचे तो कहीं घूमने जाने का मज़ा ही बेकार है, आप समझ सकते हैं। और इधर हवन कुंडी बनी हुई है जिसमें हवन वगैरह करते हैं और साईं मंदिर का अलग से एक वो है। और नानी देखिए घंटा बजवा रही है सिवाय को, है ना, सिवाय को बड़ा मज़ा आ रहा था। और वो हवन है ना, वो परमानेंट मतलब जलता ही रहता है, कभी बंद नहीं होता। सब लोग जाते हैं तो हवन सामग्री उसी में चढ़ाते हैं। और इस तरह से ये देखिए है, दर्शन कर लीजिए आप भी हवन कुंडी के, तो अच्छा लगता है इस तरह इस तरह की जगह। ये बगल में ही बिल्कुल साईं मंदिर है, उसके जस्ट बगल में ही बहुत बड़ा गार्डन है, वहाँ पर जाके आप बैठो, रेस्ट करो, बच्चे खेलते हैं। अभी तो आज उतनी ज़्यादा भीड़ नहीं है, लेकिन गुरुवार के दिन वहाँ पर ना बहुत ज़ोर की भीड़ होती है और नारियल भी चढ़ता है और नारियल जो है ना इधर फोड़ते हैं साइड में ही। और ये देखिए इधर रखी है साईं बाबा की चक्की जिसमें वो आटा पीसते थे, आटा या मुझे पता नहीं है ज़्यादा। इधर देखिए कितना सुंदर दृश्य है, अद्भुत है एकदम। और इधर ना उनका शयन कक्ष है साईं बाबा का, तो इधर उनका बेड और पूरा मतलब जो भी उनकी पर्सनल चीज़ें सब ये देखिए, ये सब पूरा हमारी ट्रिप जो है अच्छी से हो चुकी है। तो प्लीज़ आप लोगों को हमारी ट्रिप अच्छी लगी, आप घूमना अच्छा लगा तो प्लीज़ आप लोग लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। और हमारे वीडियो में अगर आप नए हैं तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तब तक के लिए बाय।